बच्चों, आज क्लास इलेवन बॉटनी का नया चैप्टर है RESPIRATION IN PLANTS। तो हम सब लोग अच्छे से जानते हैं RESPIRATION एनर्जी गिविंग प्रोसेस है। RESPIRATION से एनर्जी हमको मिलती है। जो हायर प्लांट्स हैं उनमें ऑक्सीजन एंटर करती है स्टोमेटा के थ्रू, लेंटिसेल्स के थ्रू। बेसिकली ये दो तरीके का होता है, एरोबिक और एनएरोबिक। ऑक्सीजन की प्रेजेंस में अगर होता है तो एरोबिक, ऑक्सीजन के एब्सेंस में होता है तो एनएरोबिक। आज हम Glycolysis पढ़ते हैं, उसके बाद क्रेब्स साइकिल पढ़ेंगे, उसके बाद ईटीएस पढ़ेंगे, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम। तो सारी चीज़ें एक एक करके पढ़ते हैं। पहला Glycolysis। Glycolysis <clears throat> सेल के साइटोप्लाज्म में होता है। कुछ इसको सेल के साइटोसॉल में भी बोलते हैं, लेकिन एनसीईआरटी को अगर हम फॉलो करें तो सेल का साइटोप्लाज्म में होता है। साइटोप्लाज्म और साइटोसॉल ऑलमोस्ट सेम है, थोड़ा सा डिफरेंस है। तो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग सेल के साइटोप्लाज्म में होता है। ग्लूकोज एंटर करता है। ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट है, सिक्स कार्बन एटम्स होते हैं इसमें। एक सीक्वेंस है, एक सीरियल ऑर्डर है रिएक्शंस का। दस स्टेप्स होते हैं रिएक्शंस के, one two three four five six seven eight nine and ten. तो लास्ट जो स्टेप है इसमें पायरुविक एसिड के दो मॉलिक्यूल्स बनते हैं, तीन कार्बन वाले दो मॉलिक्यूल्स बनते हैं। रिएक्शंस एक डेफिनेट ऑर्डर में प्रोसीड करते हैं। बायोलॉजी के अंदर एक रिएक्शन जब दूसरे रिएक्शन में चेंज होती है या एक प्रोडक्ट रिएक्टेंट साइड का नया प्रोडक्ट बनाता है तो उसमें हर स्टेप पे एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है। <clears throat> एंजाइम एक कैटलिस्ट की तरह काम करता है। तो ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनता है और जैसा तुमको दिख रहा है फॉस्फेट बन गया। तो फॉस्फेट आया कहाँ से? ये फॉस्फेट एटीपी से आता है और एटीपी का एक फॉस्फेट यहाँ अटैच हो जाता है, फिर ये एडीपी बच रहता है, एडेनोसिन डाइफॉस्फेट बच रहता है, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट आता है, ये फॉस्फेट यहाँ यूज हो जाता है। ये सिक्स कार्बन स्ट्रक्चर है। इसके बाद मैग्नीशियम आयन की प्रेजेंस में होता है। इसके बाद ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट फास्फोहेक्सोकाइनो आई फास्फो फास्फोहेक्सोआइसोमरेज एंजाइम की प्रेजेंस में फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में बदल जाता है। Fructose six phosphate fructose one six diphosphate में बदल जाता है। इसको बिस फॉस बिस फॉस्फेट के नाम से भी प्रोनाउंस करते हैं। यहाँ पे भी एक फॉस्फेट की यूटिलाइजेशन होता है।
फाइनली इसके बाद <clears throat> fructose one six biphosphate three phosphoglyceraldehyde में बदल जाता है। ये अपने दूसरे फॉर्म में भी आ जाता है, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट। रिवर्सिबल है, ये इसमें चेंज हो सकता है, ये इसमें चेंज हो सकता है, दो मॉलिक्यूल्स बनते हैं। इसके बाद वन थ्री बाई फास्फोग्लिसरिक एसिड, यहाँ पे एक फॉस्फेट मिलता है, एडीपी है तो एक फॉस्फेट इसमें जुड़ता है तो एटीपी बन जाता है। Phosphoglyceric acid, phosphoglyceric acid, two phosphoglyceric acid, two phosphophenol pyruvic acid, finally दो पायरुविक एसिड बन गया। एक में तीन कार्बन है, दोनों में छः कार्बन होगा। यहाँ पे ये जो टू लिखा हुआ है ये सब टू मॉलिक्यूल्स हैं। और ये पायरुविक एसिड अब आगे एंटर करेगा क्रेब साइकिल में। तो ये कुछ इसकी खास बातें हैं। दो मॉलिक्यूल्स पायरुविक एसिड के बनते हैं, टोटल चार एटीपी प्रोड्यूस होते हैं, दो इस्तेमाल हो जाते हैं और रिएक्शंस जो होते हैं दस होते हैं, ये आपको याद करना पड़ेगा। और Glycolysis में जो होता है ग्लूकोज टूटता है, breakage of glucose into pyruvic acid through a series of reactions. इसका दूसरा नाम ईएमपी पाथवे भी है। इसको जर्मनी के तीन साइंटिस्ट थे, Embden, Meyerhof and third Parnas, इन तीनों ने डिस्कवर किया था। उनके नाम पे इसको ईएमपी पाथवे के नाम से जाना जाता है। तो इतना ही रखते हैं। <clears throat> दस ही स्टेप इसमें है, दस ही स्टेप क्रेब साइकिल में है जो आगे बताएँगे। उसके बाद इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन बताएँगे। ओके।